कब से शेर्वजा से जोड़े हो मैम इस समय कहा तकलीव आ रही है फिर कौन सी क्वेरी महिश्वरी साथ के लिए अभी कितना टाइम होगे रूची माम लिए हुए इनको मुझे लिए भी होगें सार शिक्स मन्स हो गए है दो साल का टाइम हराईजन था देड़ साल के आसपास का बड़िया सा उटलुक है रखना चाहते हैं रख सकते हैं अच्छा मूवर रहा है मैम की खरीच से अभी भी बड़ी अच्छे रूपे ओपर ट्रेड कर रहा है फंडमेंटली क्या व्यू बन रहा है इडिएफसी बैंक में क्या रखना चीए एक डेर साल में मीनिंग्फूल अप्टिक्स आप देख रहे हो क्या इसमें पहले विए अच्छे लेवल जिखने के बाद बहुत पस्त पड़ चुका है यह स्टॉक अब फिर मोमेंटम में है रखे रहों कि इसको बिल्कुल रखे रहने की सला रहेगी आशी श्री निविशक का और अच्छा इंवेस्मेंट उन्हें अच्छे प्राइस पर मिला हुआ है और मुझे लगता है कि इंफेक्ट आप यह दो एक साले आप होल्ड कर पाएं तो इंफेक्ट इस स्टॉक आप आप शायद तीन डिजिट में भी बाइंगे अब रीजन यह है कि सबसे पहले तो जो उनके जो नतीज़े आ रहे है इस प्रतिशत के नीचे चले जाएंगे तीसरी बात इंपॉर्टेंट यह है कि पिछले एक साल में एफ आइस ने इस का बैंक में अपनी हिस्स्यधारी हर क्वाटर में बढ़ा ही तो चौदर प्रतिशत जो हिस्सेदारी थी उनकी आप जाके बीस प्रतिशत हो गई है तो क्वालिटी हैंस में स्टॉक एक्क्यूमिलेट हो रहे हैं क्योंकि रीटेल बैंकिंग में जो उन्होंने अपना फोकस कर लिया है तो उसके फूरू आने श मैं की खरिदारी तो अच्छे लेवल्स पर पच्पन पर तीन रिजन मतलब पैसा डबल मैं रखी होई होल्ड कर यह आज ही ज़र को पसंद आ रहा है इन लेवल्स के आसपास आपकी लेवल्स तो एंट्री पॉइंट अच्छे हैं वो तो कहने हैं करेंट लेवल पर भी चा हैं तो खरिदारी करी जा सकती है तो आईडे अफसी फर्स बैंक मैं